Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर सेवन, जल संसाधन एवं संरक्षण। तो चैप्टर पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। यहाँ हम नदियों के बारे में, झील के बारे में पढ़ेंगे जो कि Rajasthan से संबंधित है। और आपके एग्जाम में यहाँ से देखिए हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चन जो है वो आता ही है। और सबसे ज्यादा geography में नदियों से प्रश्न जो है वो अभी तक आए हुए हैं। तो बिल्कुल नहीं सोचना है कि सिक्स क्लास है, सेवन्थ क्लास है, छोटी क्लासेस हैं, हम यहाँ से जो है तैयारी नहीं, हम तो बड़ी क्लास को ही पढ़ेंगे जहाँ पर नदियाँ हमें वहाँ पढ़ने, पढ़ने को मिलेंगी। छोटी क्लासेस में जो इन्फॉर्मेशन है वो हो सकता है आपको बड़ी क्लासेस में ना मिले। तो कोई भी क्लास जो है वो कम नहीं आंकनी है, पहली बात तो ये समझिए। 2nd grade हो, 1st grade हो, आपके geography में जो आपका Rajasthan के जीके में geography पूछी जाती है वो यही रहेगी, कहीं से अलग अलग से नहीं आएगी। जो 1st grade की कर रहे हैं वो भी सुन लें और 2nd grade की कर रहे हैं वो तो सुन ही लें। ये चैप्टर जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ थोड़ी आपको कम इंफॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन भी हो सकती है जो आपको बड़ी क्लासेस में ना मिले। तो ये आपकी न्यू बुक है जो कि अभी तक बच्चे पूछ रहे हैं। ये न्यू बुक है जो आपकी वर्तमान में स्कूल में चल रही है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, Rajasthan में जल विभाजक किसे कहा जाता है या Rajasthan में जल विभाजक रेखा किसे कहते हैं? तो सबसे पहले जानिए कि जल विभाजक यानी जल को बांटना, तो ऐसी रेखा जो है दो अपवाह क्षेत्रों के बीच में जो भूमि ऊंची उठ जाती है तो क्या होता है कि वर्षा का पानी जो है वह अलग-अलग दिशाओं में प्रवाहित होने लगता है। अब कोई भी ऊंची भूमि होगी और वर्षा का पानी वहां पर पड़ेगा तो क्या होगा, वो विभिन्न दिशाओं में पानी चला जाएगा। तो उसे ही कहते हैं जल विभाजक रेखा। जो भी ऊंची भूमि उठ गई है उसे ही कहेंगे जल विभाजक रेखा, ठीक है। तो यहाँ पर Rajasthan में जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है? अरावली पर्वत को, ठीक है। अरावली पर्वतमाला जो है उसे Rajasthan में जल विभाजक रेखा कहा जाता है। और एक लाइन और याद रखिएगा कि जो सहायक नदियां किसे कह, कहते हैं, सहायक नदियां किसे कहा जाता है? तो ऐसी छोटी नदियां जो आगे चलकर किसी बड़ी नदी में मिल जाएं। मान लीजिए कि Rajasthan में चंबल क्या है, बड़ी नदी है, और इसमें इसकी जो छोटी-छोटी सहायक नदियां हैं जैसे कि बनास है, बेड़च है, कोठारी है, काली सिंध है, पार्वती है, तो ये आकर उसमें मिल रही हैं। ये सभी क्या है, सहायक नदियां हैं, ठीक है।
अपवाह क्षेत्रों के मध्य उच्च भूमि जो वर्षा जल को विभिन्न दिशाओं में विभक्त कर प्रवाहित करती है तो उसे क्या कहते हैं? उसे जल विभाजक रेखा कहते हैं। तो यहाँ लाइन वही है दोनों क्वेश्चन में, लेकिन क्या है, अलग-अलग तरीके से पूछ लिया गया है। तो एग्जाम में इसका विशेष ध्यान रखना है, ऐसा नहीं करना है कि मैम ने हमें तो केवल यही वाली लाइन लिखवाई थी। बस आपको क्या है, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि जल विभाजक रेखा किसे कहते हैं, और जो Rajasthan में अरावली पर्वत है वह एक जल विभाजक रेखा है। Rajasthan में अपवाह तंत्र को कितने भागों में बांटा जा सकता है? Rajasthan में अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा जा सकता है, बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, अरब सागर का अपवाह तंत्र और आंतरिक अपवाह तंत्र। नेक्स्ट है, Rajasthan की बनास, काली सिंध, पार्वती आदि नदियां किस नदी में जाकर मिलती हैं? तो ये सभी नदियां जो हैं चंबल से प्रवाहित होकर यमुना नदी में मिलती हैं। तो बनास, काली सिंध, पार्वती ये सभी नदियां जो हैं चंबल की सहायक नदियां हैं। तो ये सभी नदियां चंबल में मिलती हैं और चंबल से प्रवाहित होकर ये नदियां यमुना नदी में मिल जाती हैं। यमुना नदी किस नदी में मिलकर अपना जल बंगाल की खाड़ी में पहुंचाती है? तो देखिए गंगा नदी। तो सबसे बड़ी नदी यहाँ कौन सी हुई? गंगा नदी। ठीक है, क्या हुआ कि Rajasthan में बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंध ये चंबल में जाकर मिली। चंबल नदी जो है वह यमुना में जाकर मिल जाती है यूपी में। उसके बाद जो यमुना नदी है वह गंगा की सहायक नदी है, तो वह गंगा नदी में जाकर मिल जाती है और अपना जल बंगाल की खाड़ी में पहुंचाती है। डिटेल में देखिए मैंने चैप्टर में पढ़ाया है, तो आप लोग वहां पर जाकर अच्छे से रीड करिए और इन क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करिए। अरब सागर में जल ले जाने वाली नदियां हैं लूनी नदी, माही नदी, साबरमती, पश्चिमी बनास और उसकी सहायक नदियां। ये सभी नदियां जो हैं कहाँ पर जाकर गिरती हैं? अरब सागर में जाकर गिरती हैं। Rajasthan के जो पश्चिमी भाग है वहां से होकर जाती हैं और अरब सागर में जाकर गिरती हैं। ठीक है, याद रखना है, लूनी नदी, माही नदी, साबरमती, पश्चिमी बनास, ये सभी नदियां अरब सागर में जाकर गिरती हैं। तो ये अरब सागर का अपवाह तंत्र हुआ। ऐसी नदियां जो समुद्र में ना पहुंचकर स्थल भाग में ही विलुप्त हो जाती हैं, ना तो वो बंगाल की खाड़ी में जा रही हैं, ना ही अरब सागर में जा रही हैं। तो ऐसी नदियों को क्या कहेंगे? आंतरिक प्रवाह की नदियां कहेंगे। Rajasthan में आंतरिक प्रवाह की मुख्य नदियां हैं घग्गर नदी, बाणगंगा नदी, कांतली नदी, साबी नदी, रूपारेल नदी और मेणा नदी। ये सभी आंतरिक प्रवाह की प्रमुख नदियां हैं।
इससे पहले आप लोगों ने इतने बारीकी से ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन अब आपको ध्यान देना है यदि आप 1st grade की, 2nd grade की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। क्योंकि देखिए कई बार एग्जाम में इस नदी के बारे में बहुत पूछा गया है, रूपारेल नदी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 9 है, चंबल नदी का उद्गम स्थल है। कहाँ से निकलती है चंबल नदी? तो यह मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत से निकलती है। इसका उद्गम स्थल है मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत, ठीक है। और देखिए Rajasthan में ये नदी चित्तौड़गढ़ जिले में प्रवेश करती है, उसके बाद ये कोटा जाती है, बूंदी जाती है, सवाई माधोपुर जाती है, करौली जाती है, धौलपुर जाती है और उसके बाद यह यूपी में जाके यमुना में मिल जाती है। चंबल की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो याद रखना है बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंध और पार्वती, ये सभी चंबल की सहायक नदियां हैं। Rajasthan की बारहमासी सबसे लंबी नदी कौन सी है? यानी कि सालों साल वो बहती रहती है और सबसे लंबी है Rajasthan की, तो वह है चंबल नदी, ठीक है। Rajasthan की बारह मास, बारहमासी सबसे लंबी नदी कौन सी है? चंबल नदी है। चंबल नदी Rajasthan में कहाँ प्रवेश करती है? तो ये हमने अभी देखा था कि जो चंबल नदी है उसका उद्गम स्थल एमपी से हो रहा है, विंध्याचल पर्वत से, और Rajasthan में यह चित्तौड़गढ़ जिले में भैंसरोडगढ़, तो यहाँ से प्रवेश कर जाती है। Rajasthan में चंबल नदी का बहाव क्षेत्र है, तो देखिए 6 जिले हैं, भैंसरोडगढ़ यानी चित्तौड़गढ़ में प्रवेश करती है, फिर कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर, ठीक है, और इसके बाद यूपी में चली जाती है। चंबल नदी Rajasthan के कितने जिलों में बहती है? तो याद रखना है 6 जिले जो अभी हमने देखे थे। Rajasthan का औद्योगिक नगर किसे कहा जाता है? तो देखिए कोटा जो है औद्योगिक नगर कहा जाता है Rajasthan का, ठीक है, और जो कि चंबल नदी के किनारे स्थित है। कोटा किस नदी के किनारे स्थित है? तो चंबल नदी के किनारे स्थित है। बनास नदी का उद्गम स्थल है, बनास नदी का उद्गम स्थल है राजसमंद जिले की खमनोर की पहाड़ी से। तो बनास नदी राजसमंद जिले के खमनोर की पहाड़ी से जन्म लेती है, ठीक है। इसी तरीके से यह नदी भी 5 जिले या 6 जिले यहाँ से होकर गुजरती है, ठीक है। लगभग 5 जिलों से होकर ही गुजरती है बनास नदी। बनास नदी का बहाव क्षेत्र है राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, टोंक और सवाई माधोपुर। तो मैंने आपको बताया था कि 5 जिलों से होकर गुजर रही है बनास नदी, जबकि चंबल नदी 6 जिलों से होकर गुजर रही है। तो यह सबसे पहले राजसमंद जिले में खमनोर की पहाड़ियों से प्रारंभ होती है, उसके बाद यह चित्तौड़गढ़ जाती है, भीलवाड़ा, टोंक और सवाई माधोपुर में रामेश्वर के निकट में ये चंबल नदी से मिल जाती है।
बनास नदी चंबल से किस स्थान पर मिलती है? बनास नदी चंबल से किस स्थान पर मिलती है? तो मैंने अभी आपको बताया था कि सवाई माधोपुर के पास यह रामेश्वर के निकट चंबल नदी में मिल जाती है और चंबल जो है वह यूपी में जाके यमुना से मिल जाती है। तो इस तरीके से आप अपने माइंड में ऐसा बनाते जाइए कि ये नदी यहाँ से निकली है, यहाँ गई है और उसके बाद फिर इसका जो उद्गम स्थल से लेकर और इसका अंत जो है कहाँ तक होता है। सबसे पहले तो आप कहीं पर भी बैठे हैं, जहाँ अभी आप स्टडी करते हैं, वहाँ पर भारत का और Rajasthan का जो मानचित्र है उसे लगाएँ, मैप लगाएँ और उसमें जितने भी जिले हैं उनको फिल करें और अपने आगे रखें हमेशा, ठीक है। उसके बाद चाहे आप history पढ़ें, geography पढ़ें, तो आपके दिमाग में ये चीज हमेशा रहनी चाहिए कौन सा जिला कहाँ पर है, कौन सी नदी जो है वह कौन से जिले से होकर गुजर रही है। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी है, Rajasthan में बहने वाली सबसे लंबी मौसमी नदी कौन सी है? अभी हमने क्या देखा था कि Rajasthan की सबसे लंबी एकमात्र वर्ष भर बहने वाली तो वह थी चंबल। अब क्या है कि सबसे लंबी मौसमी नदी जो मौसम के अकॉर्डिंग बह रही है वो भी वो केवल Rajasthan में, तो वह है बनास नदी। यह 480 किलोमीटर लंबी बहती है और सब पूर्णतः Rajasthan में बहने वाली नदी है, यानी केवल Rajasthan में ही बहती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 21, बनास नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? बनास नदी की सहायक नदियां मेनाल है, कोठारी है, बेड़च है और खारी नदी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 22, लूनी नदी का उद्गम कौन से जिले से होता है? तो यह नदी अजमेर जिले में गोविंदगढ़ के पास में से निकलती है, ठीक है, और दो धाराओं के मिलने से इस नदी का उद्गम होता है। तो कहाँ से निकल रही है यह, कौन से जिले से निकलती है? अजमेर जिले से निकलती है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 23, लूनी नदी का उद्गम अजमेर के किस स्थान से होता है? तो याद रखिएगा कि अजमेर के गोविंदगढ़ के पास में ही यह नाग पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। कई बार एग्जाम में जिला ना पूछकर स्थान पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 24 है, लूनी नदी का उद्गम किन दो धाराओं के मिलने से होता है? तो अजमेर जिले में गोविंदगढ़ के पास से निकलती है और सरस्वती और साबरमती नामक दो धाराओं के मिलने से इस नदी का उद्गम होता है। लूनी नदी का बहाव क्षेत्र है। अब कौन-कौन से जिले से होकर यह गुजरती है? तो यह बहती है अजमेर, फिर नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर होते हुए कच्छ की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। तो यह लूनी नदी जो है यह भी छह जिलों से होकर गुजर रही है, अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर।
नेक्स्ट देखिए, लूनी नदी का पानी किस स्थान के बाद खारा हो जाता है? तो यह बाड़मेर जिले के बालोतरा के बाद इसका जल खारा हो जाता है। या यह ऐसे भी पूछा जा सकता है कि लूनी नदी का पानी जो है किस स्थान तक मीठा होता है? तो यह कहाँ तक मीठा होता है? यह होता है बाड़मेर जिले से पहले मीठा होता है और उसके बाद बाड़मेर जिले के बालोतरा के बाद में यह खारा हो जाता है। लूनी नदी की प्रमुख सहायक नदियां कौन सी हैं? तो कौन सी हैं? तो यहाँ पर लूनी नदी की सहायक नदियों को याद रखना बहुत ही आसान होगा क्योंकि बहुत ही अजीब नाम है इनके। जोजरी, बांडी, मीठड़ी, जवाही, खारी, सूकड़ी, सागी और गुहिया। तो आज हम यहीं तक करेंगे और जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को करवाए हैं ये क्वेश्चन 27 तक इनको आप बार-बार पढ़िए, वीडियो बार-बार देखिए, सुनिए, ठीक है, जिससे कि ये आपको याद हो सके और बहुत ही बारीकी से आप ये काम करिएगा। और यदि कोई भी आपको गलती यहाँ पर मिलती है, क्योंकि देखिए हो जाता है कभी-कभी कि चैप्टर हम लोगों ने पढ़ लिया है और क्वेश्चन आंसर जो है वो निकालने में, यहाँ टाइप होने में, टाइपिंग में कभी-कभार कोई मिस्टेक हो जाती है, लेकिन कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में उसे भी सही करा दिया जाएगा। तो कोई भी चीज़ गलत नहीं होनी चाहिए। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से तैयारी करते हुए, और पीडीएफ जो है वो आप लोगों को मिलती रहेगी जिन्होंने भी कोर्स लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.